नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश शासन द्वारा वैकेंसीज एक बार फिर से आप पे रिलीज़ कर दी गई। सरकारी भर्ती का विज्ञापन आप पे आ चुका है। सबसे पहले आप सभी लोग ये जान लें, इस बार जो वैकेंसीज यहाँ पे जो रिलीज़ की गई, tropical forest research institute Jabalpur Madhya Pradesh. तो दोस्तों जबलपुर मध्य प्रदेश द्वारा ये पूरा सरकारी भर्ती का विज्ञापन यहाँ पे जारी कर दिया गया। देख सकते हैं नोटिफिकेशन रिक्रूटमेंट का आपको विज्ञापन दिया जा रहा। और दोस्तों आप सभी को बताना चाहता हूँ, इसमें अलग-अलग तरह की पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। नंबर ऑफ Vacancy यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं, तो आप सभी को बता देता हूँ बयालीस पद इसमें यहाँ पे शामिल किए गए। मेल और फीमेल, महिला और पुरुष दोनों इन वैकेंसीज़ के लिए आप लोग APPLY कर पाएंगे। चाहे आप लोग टेंथ क्लास पास हो, चाहे आप लोग ट्वेल्थ क्लास पास हो, तो दसवीं और बारहवीं कक्षा वाले सभी कैंडिडेट्स आप लोग APPLY कर सकते हैं। इसके लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना है। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में आप पे कवर करेंगे। इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक पूरा देखें। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, सबसे पहले वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मध्य प्रदेश शासन की हर Vacancy की जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। हर Vacancy का अपडेट इसी तरीके से आगे भी पाते रहते। बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को। और जो Vacancy का नोटिफिकेशन विज्ञापन आपको दिया जा रहा है, डायरेक्टली इसको यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन यहाँ पर आएगा उष्णकटिबंधीय वन अनुसंधान संस्थान और जबलपुर मध्य प्रदेश में ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे जारी कर दिया गया। डायरेक्टली मैं आपको Vacancy टेबल की ओर ले चलता हूँ, कौन-कौन सी पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल की गई। तो दोस्तों सबसे पहली जो पोस्ट यहाँ पे जो रहने वाली है टेक्निकल असिस्टेंट की यहाँ पे रहेगी, ग्रेड टू की ये पोस्ट है और लेवल पाँच आपको यहाँ पे वेतन मिलेगा। कुल मिला के नौ पद यहाँ पे शामिल किए गए, सभी कैटेगरीज को यहाँ पे इंक्लूड करके। बैचलर डिग्री जो है साइंस में, बॉटनी में, जूलॉजी में, बायोटेक में, फॉरेस्ट्री में आप सभी लोग APPLY कर पाएंगे। इसके बाद दोस्तों अगली जो पोस्ट है ये स्टेनोग्राफर ग्रेड टू की है, लेवल फोर यहाँ पे आपको सैलरी मिलेगी। दो ही पद इसमें यहाँ पे शामिल किए गए। जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे ट्वेल्थ क्लास पास हैं तो बारहवीं कक्षा वाले सभी कैंडिडेट्स आप लोग APPLY कर पाएंगे। कम से कम आपको अस्सी वर्ड्स पर मिनट की स्टेनोग्राफी आपको आनी चाहिए हिंदी या फिर इंग्लिश भाषा में। और दोस्तों इसके लिए आपको सर्टिफिकेट कोर्स भी आपको चाहिए कंप्यूटर का, और ये आपके पास होना ज़रूरी है। इसके बाद दोस्तों अगली जो पोस्ट है देख सकते हैं क्लरिकल पोस्ट है, लोअर डिवीज़न क्लर्क। तो LDC की पोस्ट भी यहाँ पे आ चुकी है, लेवल टू आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। नौ पद यहाँ पे शामिल किए गए सभी कैटेगरीज को यहाँ पे मिला के। इसमें आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास पास होना आपका ज़रूरी है, तो बारहवीं कक्षा पास है तो बिल्कुल APPLY करें।
इसके साथ साथ दोस्तों आपको यहाँ पे टाइपिंग स्पीड भी यहाँ पे रहनी चाहिए तीस वर्ड पर मिनट की, जो कि इंग्लिश में हो, और पच्चीस वर्ड, देखिए तीस वर्ड हो या फिर पच्चीस वर्ड हो तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे APPLY करें। तीस वर्ड आपकी इंग्लिश में रहनी चाहिए और पच्चीस वर्ड जो है आप लोगों की पर मिनट हिंदी में आपकी टाइपिंग रहना चाहिए। और दोस्तों इसके बाद अगली जो Vacancy है ये टेक्नीशियन की है और टेक्नीशियन ग्रेड टू की लेवल टू आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। तीन पद इसमें आप पे शामिल किए गए, तीन अलग अलग कैटेगरी में, इलेक्ट्रिकल, प्लम्बर और कारपेंटर। इसमें आपको आईटीआई का सर्टिफिकेट कोर्स आप लोगों से मांगा जा रहा है और सर्टिफिकेट कोर्स है आपका संबंधित जो भी आपकी ट्रेड है, तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे APPLY कर दें। इसके बाद देख सकते हैं वन रक्षक मीन्स FOREST GUARD के लिए भी यहाँ पे Vacancy है। लेवल टू आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। तीन पद इसमें आप पे शामिल किए गए और इसमें आप लोग ट्वेल्थ क्लास पास है साइंस सब्जेक्ट में, बिल्कुल आप लोग यहाँ पे APPLY करें। और दोस्तों किसी भी मान्यता प्राप्त वन रक्षक प्रशिक्षण संस्थान से आपको सफलतापूर्वक वानिकी प्रशिक्षण पाठ्यक्रम पूरा करना जरूरी होगा। तो ये जानकारी अगर आपके पास है तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे इस पोस्ट के लिए APPLY कर दें। दोस्तों इसके बाद MTS multitasking staff की Vacancy भी आ चुकी है। लेवल एक आपको सैलरी मिलेगी। इसमें दोस्तों सोलह पद यहाँ पे शामिल किए गए। तो देख सकते हैं सभी कैटेगरीज में ये करीब करीब सोलह पद यहाँ पे सम्मिलित कर लिए गए हैं। और सिर्फ अगर आप लोग टेंथ क्लास पास हैं, दसवीं कक्षा पास हैं, तो बिल्कुल आप लोग इस पोस्ट के लिए APPLY कर पाएंगे। अब बढ़ जाते हैं अपनी अगली इन्फॉर्मेशन की ओर। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आप लोग जो यहाँ पे डिसेबल्ड कैंडिडेट हैं, तो डिसेबल्ड कैंडिडेट्स भी यहाँ पे मीन्स दिव्यांग कैंडिडेट भी आवेदन कर पाएंगे। APPLY करने का प्रोसीजर आपको बता दिया गया। एमपी ऑनलाइन का जो पोर्टल है जहाँ से हमने ये विज्ञापन डाउनलोड किया है, वहीं पे आपको APPLY का ऑप्शन भी दे दिया गया। आप लोग एमपी ऑनलाइन के माध्यम से अपना आवेदन करेंगे और सात फरवरी दो हज़ार बाईस को साढ़े दस बजे से उपलब्ध कराया जाएगा। तो साढ़े दस बजे सात फरवरी से ये फॉर्म भरना पे शुरू हो चुके हैं और ऑनलाइन आवेदन जमा करने की जो लास्ट डेट है नौ मार्च दो हज़ार बाईस रात के बारह बजे तय की गई। तो नौ मार्च दो हज़ार बाईस तक का समय आप लोगों को दे दिया गया। आप सभी लोग जो है ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से एमपी ऑनलाइन के पोर्टल से आप लोग अपना APPLY कर दें। इसके लिए दोस्तों आपको अलग से टेबल के तौर पे इंफॉर्मेशन भी दे दी गई। सात फरवरी से नौ मार्च यह आपको समय दे दिया गया APPLY करने के लिए। एज लिमिट के बारे में भी इंफॉर्मेशन आपको दे दी गई है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पोस्ट वाइज यहाँ पे अलग-अलग यहाँ पे एज का क्राइटेरिया आपको दिया जा रहा है। तो कम से कम देखिए अठारह साल आप लोगों की यहाँ पे उम्र रहना चाहिए। और करीब करीब जैसे देखिए स्टेनोग्राफर की पोस्ट है तो सत्ताईस साल उम्र रखी गई, लोअर डिवीज़न है तो सत्ताईस, टेक्नीशियन है तो तीस, वन रक्षक है तो सत्ताईस, मल्टीटास्किंग स्टाफ है तो सत्ताईस यहाँ पे रहेगी। और जो रिजर्व यहाँ पे जो कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, schedule caste, schedule tribe, OBC, EWS, तो आपको एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा। और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स को भी आयु में आपको यहाँ पे रियायत छूट आपको मिलेगी। एप्लीकेशन फ़ीस भी इसमें आप लोगों को दोस्तों देनी होगी और एप्लीकेशन फ़ीस का पेमेंट जो है आपको ये वाले कॉलम में बता दिया गया। एमपी ऑनलाइन के माध्यम से आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस आपको पे करनी है। तो यहाँ पे टेबल में देख सकते हैं अनरिजर्व, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी जो कैंडिडेट हैं आपको तेरह सौ रुपये, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, दिव्यांग, महिला किसी भी कैटेगरी की हो और एक्स सर्विसमैन आपको आठ सौ रुपये। और जो यहाँ पे देखिए स्क्रीन जो कैंडिडेट्स हैं जो कि नोटिफिकेशन नंबर इतना है, तो आपको आठ सौ रुपये का फ़ीस का पेमेंट आपको करना है। इसके लिए आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा, तो एग्ज़ाम के बारे में इन्फॉर्मेशन आपको दे दी गई और प्लान भी बता दिया गया एग्ज़ाम में कितने क्या प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है। तो पोस्ट वाइज आप लोग देख सकते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आप लोगों के पूछे जाएंगे और सौ प्रश्न आप लोगों के रहेंगे, सौ अंकों के ये सौ सवाल आपके पूछे जाएंगे। किसी किसी पोस्ट में तीन घंटे का समय मिलेगा आपको, किसी किसी पोस्ट में दो घंटे का समय आपको दिया जाएगा। तो ये जानकारी आप लोग इसमें आप चेक कर सकते हैं। और वन बाई थ्री आप लोगों की नेगेटिव मार्किंग रहेगी और एक सही उत्तर आपका मिल जाने पे आपको एक अंक यहाँ पे मिल जाएगा। और दोस्तों कैटेगरी वाइज आपको बता दिया गया कि मिनिमम कितने मार्क्स आपको यहाँ पे लेकर आने हैं। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स की इन्फॉर्मेशन आपको कैटेगरी वाइज इसमें आपको प्रोवाइड करा दी गई। तो दोस्तों अभी जो है जो आपको इन्फॉर्मेशन याद रखनी है कि आपको आवेदन जो है 9 मार्च 2022 इस डेट तक रात के 12 बजे तक आपको अप्लाई कर देना है एमपी ऑनलाइन के पोर्टल के माध्यम से। एक बार मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट की ओर भी ले चलता हूँ। तो दोस्तों ये ऑफिशियल वेबसाइट है और इसी के माध्यम से आप लोग अप्लाई भी करेंगे। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिए गए, नोटिफिकेशन, सेवाएं और डाउनलोड। तो डाउनलोड का ये जो सेक्शन है आप लोगों को यहाँ पे सरकारी भर्ती का विज्ञापन मिल जाएगा। सेंटर का ये जो ऑप्शन आपको दिया जा रहा है सेवाएं का, इसके माध्यम से ही आप लोगों को ऑनलाइन अप्लाई करना है। तो सेवाएं पे इस पर मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। देखिए जैसे इस पर मैंने यहाँ पे क्लिक किया, ये एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट आप लोगों को ऊपर की तरफ ही मिल जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म सात फरवरी से नौ मार्च तक आप लोग अप्लाई करें और लिखा है यहाँ क्लिक करें तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट आपका ओपन हो जाएगा। और दोस्तों फ़ीस का पेमेंट के लिए भी अलग से आपको लिंक प्रोवाइड करा दी गई और आप लोग रसीद डाउनलोड करना चाहते हैं तो ये ऑप्शन आपको दे दिया गया है।
और एप्लीकेशन फॉर्म को अगर आपको जो है एक्स एप्लीकेंट जो कैंडिडेट्स हैं तो आपको ये वाला ऑप्शन दे दिया गया है। तो जल्दी से आप लोग APPLY कर दें। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में मैंने यहाँ पे कवर की। सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, लाइक करें इस वीडियो को, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। दसवीं कक्षा भी अगर आप लोग पास हैं तो आप लोग इन Vacancy को APPLY कर पाएंगे और ट्वेल्थ क्लास भी पास हैं तो भी आप लोग यहाँ पे APPLY कर सकते हैं। सब्सक्राइब कर दें जिससे आगे की Vacancy की जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। मध्य प्रदेश शासन द्वारा हर Vacancy की जानकारी आगे भी पाते रहते। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.